सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। शिव का वरदान चमत्कारिक धातु पारद। पारद अथवा पारा एक ऐसा चमत्कारी धातु है जिसकी निर्मित वस्तुओं की साधना, आराधना और दर्शन से अपने जीवन में मनोवांछित सफलता प्राप्त की जा सकती है। भगवान शंकर के शक्ति रूप होने के कारण ये सभी देवी देवता के द्वारा वंदनीय है। शिव पुराण में पारद को शिव का पौरुष कहा गया है। धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, आरोग्य, धन, ज्ञान और ऐश्वर्य प्राप्ति का मूलभूत साधन ये पारद पूर्ण संसार का एक आधारभूत तत्व है। जिस घर में पारद निर्मित किसी भगवान की प्रतिमा, पिरामिड, माला आदि स्थापित हो और उसका पूजन हो, उस घर में किसी चीज़ की कमी नहीं रहती और घर स्वर्ग जैसा बन जाता है। अर्थात करोड़ों शिवलिंगों के पूजन से भी जो फल प्राप्त होता है, उससे भी करोड़ गुना फल ज़्यादा फल पारस शिवलिंग की पूजा और दर्शन से प्राप्त होता है। हजारों ब्रह्म हत्याएं और सैकड़ों गौ हत्याओं का पाप पारस शिवलिंग के दर्शन मात्र से दूर हो जाता है। पारस शिवलिंग के स्पर्श मात्र से मुक्ति प्राप्त होती है और ये स्वयं महादेव जी ने कहा है। आयुर्वेद में तो पारद का सबसे अधिक महत्व है, इसलिए इसे महारस या रसराज कहा गया है और धातुओं में सबसे श्रेष्ठ माना गया है। यदि पारद जैसी धातु न होती तो आयुर्वेद को कोई नहीं पूछता। आधुनिक चिकित्सा पद्धति में के समय में अगर आयुर्वेद की पूछा है तो सब पारद की वजह से है, क्योंकि पारद ही रस और रस चिकित्सा ही आयुर्वेद का आधार स्तंभ है। हमारे वेद में इस बात की चर्चा कि पारद यानी पारद से संसार की सर्वश्रेष्ठ औषधि सोम रस अमृत को भी प्राप्त किया जा सकता है। रस रत्न समुच्चय नामक महान ग्रंथ में कहा गया है कि मानव शरीर को जरा रोग रहित रखने में कोई भी वनस्पति या धातु समर्थ नहीं है, क्योंकि सभी वस्तुएं पानी से भीगती है, आग से जलती है और ताप से सूखती है, किंतु पारद ही एकमात्र ऐसी वस्तु है जो इन सबसे अप्रभावित रहता है। पारद को कुछ विशेष प्रक्रिया से बांधकर स्थिरीकरण प्रदान किया जाता है तो वह अमृत तुल्य बन जाता है और इस प्रकार के बद्ध पारद से के द्वारा असंभव को भी संभव बनाने की प्रक्रिया संपादित हो सकती है। कहा भी गया कि अगर पारे से काम लेने का ज्ञान प्राप्त हो जाए तो उसे आकाश में भी उड़ा जा सकता है। पारा यानी पारद को हमारे प्राचीन ग्रंथों में अनेक नामों से पुकारा जाता है, जैसे पारा, पारद, रसराज, रस धातु, रसेंद्र, महारस, सूत, सूतराज, चंचल, चपल, वरुण, प्रथम अग्नि, परमात्मा, शिव, पौरुष, शिववीर्य, शिव जल, शिव तेज आदि। आधुनिक युग में भी सभी वैज्ञानिक इसे पारा या मरकरी नाम से जानते हैं। वजन में ये लोहे से सोलह गुना अधिक भार का होता है।
आयुर्वेद रस शास्त्रों के अनुसार अठारह प्रकार के विशेष संस्कार करने के उपरांत पारा के सभी दोष दूर हो जाते हैं। धरणीधर संहिता के अनुसार इन सभी संस्कारों जैसे स्वेदन, मर्दन, मूर्छन, उत्थापन, पातन, रोधन, बोधन, गगन ग्रास, चारण, गर्भद्रुति, ब्रह्मद्रुति, जारण, रंजन, सारण, क्रमण और वेद संस्कारों के पूर्ण होने पर ही प्राकृतिक द्रव्य पारा किसी आकृति में परिवर्तित किया जाता है। अठारह संस्कार युक्त पारा लोह सिद्धि अर्थात धातु को भी सोने में परिवर्तित कर देता है। रसायन विज्ञान के माध्यम से विभिन्न से विभिन्न प्रयोगों द्वारा पारद का मर्दन कर भस्म बनाया जाता है, जिससे प्राणदायक अनेक औषधियाँ बनाई जाती है। साधनाओं की पूर्णता और सफलता के लिए मानव पार पारद मानव शिव का वरदान ही साबित होता है। यही नहीं, शोधित और संस्कारित ठोस पारद से जो मूर्ति या सामग्री तैयार की जाती है वह अमूल्य और बेहद चमत्कारिक होती है। इन मूर्तियों या सामग्रियों से मनुष्य को रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति होती है। शारीरिक, मानसिक एवं आध्यात्मिक शक्ति का विकास करने में पूर्णतया सक्षम है। पारद की एक भी वस्तु तांत्रिक क्रिया में कवच की भांति मनुष्य की रक्षा करती है एवं अपने ऊपर की गई तांत्रिक बाधाओं को प्रभावहीन कर देती है। मंत्रों से आबद्ध पारद से निर्मित प्रतिमा अपने आप में अत्यंत चैतन्य होती है। इसकी उपस्थिति अपने आप में पूर्णता घोतक मानी जाती है। यूँ तो पारस से सामग्री निर्माण में अत्यंत कठिनाइयाँ होती है। अनेक औषधियों को संयोग, मिश्रण, घर्षण, संस्कार और विमलीकरण जैसी क्रियाएं से इसे ठोस बनाया जाता है, लेकिन ठोस होने के बाद भी अत्यंत शुद्ध, मूल्यवान, दुर्लभ और अलौकिक बन जाता है। पारस सामग्री घर, व्यवसाय, वाहन आदि में रखने से व्यक्ति को दैवीय शक्ति मिलती है और वह मन चाहे मुरादें पूरी करता है। जैसे एक ही रोग की अनेक दवाइयाँ होती, उसी प्रकार पारस सामग्री का उपयोग भी अनेक प्रकार से किया जा सकता है। उन सामग्रियों के सन्मुख स्तोत्र, मंत्र, कवच, पूजन, जप, अभिषेक, स्पर्श, दर्शन एवं नमन से व्यक्ति को अनेक लाभ मिलता है। हमारे प्राचीन ऋषि मनीषी, ज्योतिषविद, तंत्र मंत्र दृष्टा तथा तत्वदर्शियों के साथ साथ जगत गुरु शंकराचार्य ने भी वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जन समाज की स्थितियों का अवलोकन करते हुए प्रत्येक गृहस्थ को अपने घर में पारदेश्वर शिवलिंग स्थापित करने की बात कही है, ताकि स्थापित करता मानसिक, शारीरिक एवं आर्थिक दृष्टि से पूर्ण संपन्न रहे। वस्तुतः आज हमारे हजारों परिवार विभिन्न समस्याओं से घिरे हुए हैं। व्यापार में बाधा, स्पर्धा, वैमनस्यता, गृह कलेश, बीमारी आदि के कारण उनकी सुख शांति छिन गई है। ऐसे में पारद पारद शिवलिंग अपने घर में अवश्य ही स्थापित करना चाहिए। ये दिव्य ज्योत की तरह फलदायक साबित होता है। धन्यवाद। जय गुरुदेव।